हेलो गाइस, स्वागत है आपका marvel future revolution की एक और वीडियो में। तो कल हमने चार स्किल्स के बारे में बात करी थी Iron Man की, और अब हम नेक्स्ट चार की बात करेंगे। तो जो अगली चार है वो है माइक्रो मिसाइल्स। ये माइक्रो मिसाइल्स की मैं चारों स्किल जो हैं ये मेनली डिबफ स्किल हैं, ठीक है। डिबफ मतलब आ, किसी के भी मतलब जो एनिमीज़ होते हैं उनको उनका बफ ख़त्म कर देना, उनके बफ को और कम करना, ठीक है ना। डिबफ्स वो होते हैं, ठीक है ना। बफ यानी होता है कोई भी चीज़ अच्छी है ना, आपको कोई किसी चीज़ का बफ मिलता है तो वो अच्छी चीज़ है। तो डिबफ यानी डिबफ कर देना मतलब उस, उसका बफ और ले लेना। तो इसमें फर्स्ट स्किल्स आप देखोगे कोई काम की स्किल नहीं है, सिंपल छोटा मोटा डैमेज करती है थ्री फिफ्टी थ्री परसेंट का, ठीक है। सेकंड स्किल मैंने कभी ओपन ही नहीं करी क्योंकि ये तो और बेकार स्किल है। एक तो स्टेमिना टाइट कूल डाउन बढ़ जाता है, डैमेज और कम हो जाता है, पर हाँ गार्ड ब्रेक बढ़ जाता है, ये नॉक्स डाउन भी करती है। नॉक डाउन का मतलब ऐसे you know villains को ऐसे नीचे गिरा देती है। पर ध्यान रखना ये सिर्फ छोटे मोटे villains पे ही काम करता है, ना supervillain नीचे गिरेंगे ना अदर प्लेयर्स, कोई नीचे नहीं गिरता, सिर्फ ये गिरते हैं छोटे मोटे बंदे, ठीक है। ये थर्ड थर्ड स्किल मुझे अच्छी लगी, ये डैमेज तो ज़्यादा नहीं करती है, पर ये आपका increase damage by twenty percent, मतलब जिन पे भी ये स्किल पड़ती है उन पे ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा डैमेज पड़ेगा। मतलब अगर मैं उन पर सौ डैमेज करना चाहता हूँ तो उन पर एक सौ बीस डैमेज पड़ेगा। तो ये स्किल मुझे इसलिए अच्छी लगती है क्योंकि इस स्किल्स के बाद आप अल्टीमेट पावर चला सकते हैं, इसकी अल्टी चला सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा डैमेज करेगी। उसके अलावा इसका कूल डाउन भी बहुत कम है, तो आप बार बार इसे चला सकते हैं। तो लगभग हम एक या दो सेकंड ही ऐसा होता है जब आप इस पर एक्स्ट्रा डैमेज ना कर रहे हो, वरना आप हमेशा एक्स्ट्रा डैमेज उन पर कर सकते हैं। तो ये आप अपने हिसाब से देख लें आपको कहाँ कहाँ काम आ सकती है ये, जिसमें आपको छः सेकंड्स के लिए एक्स्ट्रा डैमेज ट्वेंटी परसेंट करने को मिल रहा हो। supervillains में काम आ सकती है, पर स्टिल मैं कहूँगा नहीं कि बहुत बेस्ट स्किल है, पर अच्छी स्किल है, ठीक है। अगली लास्ट स्किल फोर्थ स्किल देखते हैं। फोर्थ स्किल भी देखा जाए तो वो ये रिमूव बफ्स एंड हिट, ठीक है ना। ये क्या करती है, अगर किसी आपके अदर प्लेयर्स ने या फिर supervillains में या इन्हीं छोटे मोटे बंदों ने कोई बफ ले लिया है इंक्रीज अटैक करने का या फिर कुछ इम्यूनिटी का, तो ये वो वाले बफ्स को हटा देती है, ठीक है ना। गार्ड ब्रेक इंक्रीज करने का, कूल डाउन कम करने का, तो ये वो सारे बफ हटा देती है। उसके अलावा उनकी मूवमेंट स्पीड भी कम करती है। इसका भी गार्ड ब्रेक बहुत हाई है, पर इसका डैमेज हमेशा की तरह कम है। तो इन चारों स्किल्स का डैमेज बहुत कम है। ये सारी की सारी डिबफ स्किल है, ये एनिमीज को डिबफ करती हैं, उनके अटैक, उनके डिफेंस, उनकी एचपी, उनका कूल डाउन, उनके अल्टीमेट गॉज रिकवरी, उनकी अल्टीमेट, ये सब खींच लेती है, खत्म कर देती है अगर उन्हें कुछ एक्स्ट्रा मिला होता है तो, ठीक है ना। आगे चलते हैं। ये है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अगली स्किल्स। ये स्किल्स मेनली बफ्स हैं, बफ है मतलब अपने लिए, डिबफ villains पे चलते हैं, बफ अपने पे चलते हैं, क्योंकि ऐसे ही गेम काम करता है। ऐसे तो नहीं ना होता कि आप खुद को डिबफ देंगे दूसरों को बफ देंगे, फिर तो कैरेक्टर काम का नहीं है, ठीक है ना। तो कहीं पे भी अगर बफ बफ लिखा है और वहाँ लिखा नहीं है कि बफ किस पे काम करेगा, तो आप समझ जाना अपने हीरो पे ही काम करेगा, क्योंकि वो बफ है, ठीक है ना। आगे चलते हैं। तो सबसे पहले इसकी पहली स्किल्स, पहली स्किल्स आप देखते हैं कुछ नहीं कर सकती, कुछ नहीं करती, increase attack by thirty percent for ten seconds. तो आपने देखा होगा कई बार डायमेंशन डुअल्स के अंदर आते ही Iron Man एक स्किल चलाता है जिसमें वो इस तरीके का एक्शन करता है, तो यही वाली स्किल चलाता है जिसके अंदर क्या होता है, आपका इंक्रीज अटैक हो जाता है थर्टी परसेंट के लिए वो टेन सेकंड्स। बहुत अच्छी स्किल्स है। इसका Iron Man अपनी एक या दो स्किल्स चलाते हो और आप वन हिट हो जाते हो, ठीक है ना। मतलब एक स्किल चलाएगा तो वन हिट, वरना टू हिट हो जाओगे। तो वो यही वाली स्किल्स है, सब अपना अटैक ही बढ़ाते हैं आते ही अगर कोई बफ वाली स्किल्स चलाते हैं वो आप भी इसे यूज़ कर सकते हो। अच्छी स्किल्स है, बहुत अच्छी स्किल है, ठीक है।
ये हुई अटैक वाली स्किल। अब ये दूसरी स्किल, ये दूसरी स्किल है, इसको मैं यूज़ करता हूँ, जिसके अंदर क्या होता है, recovers ultimate gauge recovery by seventeen percent. जैसे ही आप इसको चलाओगे ना तो आपका अल्टीमेट गॉज रिकवरी बढ़ जाएगा। मतलब आपकी जो अल्टीमेट की जो रिका इस, इस वो होती है, एक बार होता है अल्टीमेट का जो बढ़ता रहता है, वो सेवनटीन परसेंट से तुरंत बढ़ जाएगा इस स्किल को चलाते ही। इसके बाद आप अल्टीमेट ज़्यादा चला पाओगे, जल्दी जल्दी चला पाओगे। तो omega बार में ये काम आती है, अगर आपको अल्टीमेट ही चलानी हो तो ये बहुत काम की स्किल होती है। और साथ ही साथ ये क्या करती है, decrease remaining skill cool down by thirty one percent. ध्यान रखना, इसमें लिखा है remaining skill cool down. Remaining skill cool down का मतलब है कि जो भी जो आप जो भी आपकी skills है वो कूल डाउन पर हैं, उनका कूल डाउन थर्टी वन परसेंट से कम कर देगी, ठीक है ना। एक होता है simple decrease skill cool down. Decrease skill cool down का मतलब है कि अगर कोई बीस सेकंड की है तो उसे अठारह सेकंड कर देना, उसे पंद्रह सेकंड कर देना, ठीक है ना। जैसे कि मान लो आपकी कोई स्किल है सौ सेकंड्स की, ठीक है ना, उसको सौ सेकंड बाद ही चला सकते हैं, और उसका मैंने स्किल कूल डाउन डिक्रीज कर दिया किससे, पचास परसेंट से। तो अब मैं उसे कब चला चाहूँगा, अब मैं उसे पचास सेकंड बाद ही चला पाऊंगा। पर ये ये नहीं कह रहा, ये कह रहा है remaining skill cool down. Remaining मतलब पहले मैंने उस स्किल्स को चला दिया सौ सेकंड्स की, चल गई, उसके बाद जैसे ही मैं इस स्किल्स को चलाऊंगा तो अब सौ सेकंड है, उसका थर्टी परसेंट कम हो जाएगा, मतलब अब ये सेवेंटी सेकंड्स में ही चल जाएगी। मतलब वो जो सौ सेकंड चल रहे थे, सौ, नाइन्टी नाइन, नाइन्टी, वो तुरंत आ जाएंगे सेवेंटी, सिक्सटी नाइन, सिक्सटी एट पे। तो ये ध्यान रखना, ये रिमेनिंग स्किल कूल डाउन मतलब जो skills चल गई हो, जिनका कूल डाउन चल रहा है, जिनका दस चल रहा है, बारह चल रहा है, पंद्रह चल रहा है, एकदम से ये स्किल चलाती कम हो जाएंगे, आठ, छः, पाँच, चार, नौ, दस, इस पर आ जाएंगे, ठीक है ना। इस चीज़ का ध्यान रखना। ये मैक्सिमम स्किल कूल डाउन नहीं है, ये रिमेनिंग स्किल कूल डाउन है, जो skills चलाने के बाद कूल डाउन कम होगा। और मैक्सिमम स्किल कूल डाउन या सिंपल स्किल कूल डाउन वो होता है जिसके अंदर आप जो स्किल कूल डाउन दिया होता है skills का, मान लो बीस सेकंड, तो वो डायरेक्टली पंद्रह सेकंड हो जाता है। मतलब आप उसको skills को जैसे चलाओगे पंद्रह सेकंड के कूल डाउन पर चली जाएगी, ना कि बीस सेकंड पे जो कि गेम में दिया होता है। ध्यान रखें इस बात को। आगे चलते हैं, पूरी तरीके से मैंने इसको समझा दिया है। अगली skills, अगली skills कुछ भी नहीं करती, decrease stamina consumption by thirty three percent. अगर आप इस वाली skills को चलाओगे तो आपकी हर skills स्टेमिना कम लेगी, ठीक है ना। ये जो रिकवर्स अल्टीमेट गोल रिकवरी और ये ये रिमेनिंग स्किल का कूल डाउन है, इस वाली skills को हमेशा एंड में रखें, ताकि जब आपकी चारों skills चल जाए तब ये पांच भी अगर ये चले तो बाकी सबका कूल डाउन कम कर दें। उसके अलावा ये पीवीई में बहुत कम आएगी, supervillains को मारने में, सिंपल मोस्ट वांटेड्स को मारने में। जबकि ये वाली जो स्किल है जो स्टेमिना कंजप्शन कम करती है, ये ज़्यादा काम आएगी आपको ट्रेनिंग ग्राउंड्स के अंदर। ट्रेनिंग ग्राउंड में स्टेमिना कंजप्शन कम करे और skills पे skills चला के मॉब्स को मारे और खूब सारे rewards कमाए। उसके अलावा भी अगर आपको कहीं और कम करनी है जहाँ पे आपका स्टेमिना बहुत ज़्यादा लग रहा है, या फिर आपका स्टेमिना का कोई कार्ड नहीं है, कोई बैज नहीं है और आपका स्टेमिना बहुत कम रहता है, तो भी आप ये स्किल यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और फिर लास्ट स्किल जिसको मैंने कभी भी ओपन नहीं किया, जो सिर्फ आपका गार्ड गॉज बढ़ाती है। गार्ड गॉज क्या होता है, जिससे आप गार्ड ब्रेक नहीं होते हो, जिससे आप स्टन नहीं होते हो, ठीक है ना। हर स्किल, हर जिस पर भी लिखा होता है कि ये गार्ड डैमेज हाईएस्ट करती है, मॉडरेट करती है, उससे आपका गार्ड गॉज कम होता है, गार्ड डिफेंस कम होता है। जब वो डिफेंस जीरो पहुंच जाता है तब आप वो हो जाते हो, स्टन हो जाते हो, आराम से पड़े रहते हो दो तीन सेकंड के लिए। तो वो कुछ भी नहीं, उसको उसका ये गार्ड गॉज जो होती है उसको ये रिकवर करती है। मुझे काम की नहीं लगी बिल्कुल स्किल, मैं अपनी इनविंसिबिलिटी और इधर उधर भाग के अपना गार्ड डैमेज बचा लेता हूँ, ठीक है ना। तो हमेशा मूव करते रहो, इनविंसिबिलिटी का यूज़ करें तो आपका गार्ड गार्ड गेम डैमेज यूं ही कम नहीं होगा, मतलब आपका गार्ड ब्रेक कभी होगा ही नहीं।
ठीक है, तो ये होगी सारी बफ skills, ये होगी सारी डिबफ स्किल, माइक्रो स्किल्स, ये सारी बफ स्किल होगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब आते हैं आर्क एनर्जी पे। आर्क एनर्जी पे स्टार्ट करते हैं पहले फर्स्ट skills, कुछ काम की नहीं लगी, कोई बफ नहीं देती, बस सिंपल डैमेज करती है, तुरंत बीम से खत्म। सेकंड तो मैंने ओपन ही नहीं करी क्योंकि ये डैमेज इतना बढ़ाती नहीं है और स्टेमिना बहुत बढ़ा लेती है, मतलब स्टेमिना कंजप्शन बहुत कर लेती है। थर्ड स्किल मुझे सबसे अच्छी लगी क्योंकि सबसे ज़्यादा डैमेज यही करती है, कूल डाउन भी इसका बहुत कम है, स्टेमिना ठीक ठाक ले देती है पर डैमेज अच्छा खासा करती है। सिक्स सिक्सटी परसेंट डैमेज है, आप देख सकते हैं, तो मैं इसी ही यूज़ करता हूँ, बहुत अच्छा डैमेज। और फोर्थ, ये स्किल मुझे आज तक समझ ही नहीं आई, डैमेज इतना खास नहीं करती लेकिन कूल डाउन देखो इसका सिर्फ दो सेकंड, मतलब अगर मेरा फिफ-, मेरे पास fifty percent skill cool down मैं अपने कार्ड से या badges से लिया हूँ तो ये हर एक सेकंड या डेढ़ सेकंड में चल सकती है, हर डेढ़ सेकंड में चलती है। और उसके बाद इसका स्टेमिना कंजप्शन देखो फोर्टी टू, ये चक्कर क्या है, इतना ही डैमेज करती है। कूल डाउन तो कहने को कुछ है ही नहीं, पर स्टेमिना इतना क्यों लेती है, क्या स्किल है मुझे समझ में नहीं आई आज तक ये स्किल। बेसिक अटैक तो लगते हैं एक तो ये मुझे, बेसिक अटैक के बावजूद भी इसकी कुछ डैमेज भी है लेकिन कूल डाउन कुछ नहीं है, और क-, क-, स्टेमिना कंजप्शन इतना क्यों है, क्यों, वाई? और ये तो, तो खास कुछ करती भी नहीं, I don't know, मुझे स्किल आज तक समझ नहीं आई ये क्या चक्कर चाहती है। पर ठीक है, अगर आपके पास स्टेमिना बहुत है और आप अपनी बफ स्किल यूज़ करते हो जिसमें आपको स्टेमिना कम यूज़ होता हो, तो ये वाली skills आप अपने उसमें रख सकते हो skillset के अंदर, और जब भी कोई भी स्किल यूज़ नहीं होगी ये स्किल हमेशा यूज़ हो जाएगी क्योंकि इसका कूल डाउन ही इतना कम है, हर दो सेकंड में तो इस स्किल को चला सकते हैं। तो यही है। उसके अलावा आर्क गॉन्टलेट, आर्क गॉन्टलेट मैंने एक भी ओपन नहीं की, मुझे एक भी पसंद नहीं आई। सबसे पहली बात तो आर्क गॉन्टलेट की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, इसकी चारों की चारों skills बहुत ज़्यादा कास्टिंग टाइम लेती है, मतलब चलती ही नहीं है। अब इतनी देर रुका रहूँगा तो कोई omega वार में टेप पेल जाएगा मुझको। omega वार में क्या, सिंपल स्टोरी mission में कोई supervillain नहीं पेल जाएगा इसमें तो। omega वार तो तब भी बड़ी चीज़ हो गई। जैसे कि ये देखो, पीछे जाता है, एनर्जी बढ़ाता है, फिर आगे आके मारता है। वाई? बहुत टाइम लेता हूँ, डैमेज भी इतना नहीं करता, सिर्फ टू थर्टी फाइव परसेंट है, कहाँ मैं एक एक हज़ार परसेंट की बात करता हूँ। दूसरा देखो, डैमेज अच्छा है सेवन सिक्सटी सिक्स परसेंट, पर देख कितनी, कितनी टाइम तक एक जगह ही खड़ा रहता है। देखना ये खड़ा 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 एक ही जगह खड़ा है, इतने में तो omega वार में कोई पेल जाएगा। ये देख अभी भी खड़ा है, अब मार रहा है, अभी भी खड़ा ही है वहीं पे, अब जाके पूरी स्किल चली है। अगर ये पूरी स्किल चलाने के बाद seven sixty six percent damage हो रहा है तो बहुत बेकार है। उसका स्टेमिना कंजप्शन देखो कितना हाई है, बिल्कुल नहीं भाई, बिल्कुल नहीं। थोड़ी बहुत डायमेंशन डुअल में ठीक लगे ही है क्योंकि उसमें one player versus one player ही होता है, तो वहाँ पे अगर ऑफकोर्स ही बात है दूसरा प्लेयर ये स्किल खा ले तो है, वरना वो भी इनविंसिबिलिटी चला के साइड में हो गया तो कोई मतलब नहीं है। ऐसी थर्ड स्किल डैमेज हाई, मैं जानता हूँ गार्ड ब्रेक बहुत हाईएस्ट है, पर डैमेज कुछ भी नहीं है। उसके बाद फिर से वही सेम चीज़, खड़े रहो एक जगह पे, बहुत अजीब है यार ये skills. और ये सातवीं पाँच चौथी skills, वही गार्ड डैमेज बहुत हाई है, पर कास्टिंग टाइम देखना, पहले हवा में जाएगा फिर ज़मीन पर आएगा और फिर एक वेव सी आती है, पूरा एक सेकंड लेता है चलाने में, सी अब चलाया है।
देखना, ये स्टार्ट, ये अब डैमेज, इतना टाइम किसके पास है? omega और में तो बिल्कुल टाइम नहीं होता इतना। तो मुझे ये skills भी कभी पसंद नहीं आई, ठीक है ना। तो मुझे गॉन्टलेट की एक भी स्किल पसंद नहीं है, कास्टिंग टाइम बहुत ज़्यादा है, डैमेज बहुत कम करती हैं, एक ही बंदे को मारती हैं, और उसके अलावा I don't know, बहुत प्रॉब्लम्स है इन skills के साथ। I don't know कौन इन्हें यूज़ करता है और कैसे यूज़ करता है, जो भी यूज़ करता है अगर मुझे थोड़ा बता पाए तो बता देना, मेरे को तो ठीक नहीं लगी एक भी skills, ना डैमेज करती हैं, टाइम भी बहुत ज़्यादा लेती हैं और स्टेमिना भी बहुत ज़्यादा लेती हैं। तो यही थी सारी Iron Man की skills, मैंने आपको बता दिया है। उसके अलावा रही बात मेरी Iron Man की स्किल सेट की, तो देखो मैं कोई इसका वो प्राइमरी प्लेयर्स तो नहीं हूँ, पर तब भी आप देख सकते हो अगर देखना चाहो। ये है पीवी, ये ट्रेनिंग ग्राउंड्स के लिए, ठीक है ना, ये ट्रेनिंग ग्राउंड्स के लिए I am pretty sure. इसके अंदर ये वाला बफ देख लो आप, कौन सा दे रहा हूँ मैं, वही अल्टीमेट गोल रिकवरी का रिमेनिंग स्किल कूल डाउन करने का, ठीक है ना। ये ट्रेनिंग ग्राउंड के लिए है, ठीक है। अब सेकंड प्रीसेट्स ये है supervillains के लिए, ये भी सेम ही है, ये भी सेम है, तीनों सेम है। वो लगता है मैंने कुछ सेट नहीं कर रखा है इसका, तीनों सेम ही है। तो आप इन्हीं तीनों के बलबूते पे कुछ कर सकते हो तो कर लो, वरना आप अपने हिसाब से बना लेना। मैंने आपको सबका वो बता दिया है guide, किस तरीके से आपको क्या क्या करना है, ठीक है। वरना ऑफकोर्स ये बात है, एक इनविंसिबिलिटी स्किल तो जरूर रखना, बहुत अच्छी रहती है, तो मैं वही रखता हूँ। एक इनविंसिबिलिटी skills, ये एक आई फ्रेम वाली स्किल, ये शायद ये इनविंसिबिलिटी चलाने पे, डॉच चलाने पे भी ये डैमेज करती है, इसलिए ये तीन skills तो रखता ही हूँ मैं। ये मान लो डैमेज बढ़ाना हो और ये एक बफ, तो ये दोनों skills मैंने यूँ रख रखी है। ऑफकोर्स ये बात है, इस वाली skills को चेंज करके मैं ये भी कर सकता हूँ, इसलिए मैंने इसको level भी कर रखा है, level 10। तो ये वाली स्किल चेंज होकर यहाँ पर हो सकती है और ये वाली स्किल होकर यहाँ पे, तो वो चेंज होता रहता है। ठीक है गाइस, तो यही है Iron Man की skill guide video. I am pretty sure कोई भी अगर मेन कैरेक्टर है Iron Man से तो ज़्यादा अच्छा बता पाएगा, आप उससे ही पूछे या वो कमेंट करके थोड़ा बहुत गाइडेंस यहाँ पे दे सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, चलता हूँ, थैंक यू, बाय बाय।